You. जय हिंद।
धन्यवाद नेकदुनघाट विष्णु। भारत के एकीकरण में अतुलनीय योगदान देने वाले सरदार पटेल जी के आदर्श मूल्यों को अपने प्रखर विचारों से अभिव्यक्त करने के लिए आ रहे हैं इस कार्यक्रम के आखिरी प्रतिभागी उत्तर प्रदेश से भानुजा मिश्रा।
शोभित है सर्वोच्च मुकुट से जिसके दिव्य देश का मस्तक, गूंज रही है सकल दिशाएँ जिनके जय गीतों से अब तक। नदियाँ जिनकी यश धारा सी बहती हैं अब भी निस्वासर, धरा शिरोमणि मातृभूमि में धन्य हुए हैं जीवन पाकर। परम वंदनीय भारत भूमि को नमन करती हूँ। सभा में उपस्थित सभी विशिष्ट जन, विभिन्न प्रांतों से आए हुए युवा साथियों एवं चित्रकूट जनपद उत्तर प्रदेश से सरदार वल्लभ भाई पटेल को नमन करते हुए मैं भानुजा मिश्रा उपस्थित हूँ अपने वक्तव्य के साथ। भारतीय एकता के शिल्पी, आधुनिक भारत निर्माता, एकीकृत भारत के जनक, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री, गृह मंत्री भारत रत्न सरदार वल्लभ भाई पटेल का व्यक्तित्व जब हमारे चित्त में आता है तो उन्हीं के शब्द गुंजायमान हो जाते हैं कि निश्चित ही इस भारत भूमि में कुछ तो अनूठा है जो अनेक बाधाओं के बावजूद यहाँ महान आत्माओं का निवास रहा है। अंगार हार उनकी जिनकी सुनहाक समय रुक जाता है, आदेश जिधर का देते हैं इतिहास उधर झुक जाता है। आते थे जो युग में मिट्टी का चमत्कार बतलाने को, अठोके ने पीठ भूमंडल की नभमंडल से टकराने को। आज हम जिस एक भारत, अखंड भारत, श्रेष्ठ भारत, अनेकता में एकता की विशेषता रखने वाला भारत कहकर आनंदित, आह्लादित और गर्वित होते हैं, वह संभव ना होता यदि सरदार पटेल ना होते। क्योंकि ब्रिटिश हुकूमत ने जो भारत सौंपा था वह इस इसमें अवस्था में नहीं था जो अपने नागरिकों की सुरक्षा में समर्थ हो पाता, जो अपनी स्वाधीनता को स्थायी रख पाता, जो विश्व के सम्मुख कभी आत्मनिर्भर भारत के रूप में उभर पाता। किंतु न भूतो न भविष्यति। जब गोरों ने घायल करके भारत का भूगोल दिया तो वीर प्रसूता वसुधा ने फिर लौह पुरुष अनमोल दिया। खंड खंड को जोड़कर जिसने अखंड राष्ट्र का किया सजन, जूनागढ़ में जन्म संग्रह, कश्मीर में किया सुलह, सबक सिखा करके निजाम को हैदराबाद में किया समर, ऐसे युग शिल्पी वल्लभ को करते हैं सौ बार नमन। हम वास्तव में मुंडे मुंडे मतिर भिन्ना सुंडे सुंडे सरस्वती वाले राष्ट्र में किसी को अपनी संप्रभुता त्यागने के लिए सहमति प्राप्त कर लेना, विवश कर लेना अपने आप में एक विशिष्ट उपलब्धि है। हम उन्हें भारत का बिस्मार्क कहते हैं, किंतु सही अर्थों में वो बिस्मार्क से बढ़कर थे। उस समय लंदन टाइम्स ने लिखा कि बिस्मार्क की उपलब्धियाँ पटेल के सामने महत्वहीन हो जाती हैं। राष्ट्रपिता गांधी लिखते हैं कि रियासतों की समस्या इतनी जटिल थी जिसे केवल तुम ही हल कर सकते थे।
वास्तव में पटेल जमीन से जुड़े नेता थे, आम जनमानस की पीड़ा से परिचित। वे चाहते थे कि भारत एक ऐसा उत्पादक राष्ट्र बने जहां कोई अन्न के लिए आंसू बहाता भूखा ना रहे। इसलिए उन्होंने इस दिशा में ऐसे कई कार्य किए जो आज भारत के लिए नींव का पत्थर साबित हो रहे हैं। उन्होंने भारतीय नागरिक सेवा का भारतीयकरण करके उसे भारतीय प्रशासनिक सेवा में तब्दील किया, उसे राजभक्ति से देशभक्ति की ओर उन्मुख किया। चाहे वह किसानों के हित में लड़ा गया खेड़ा का सत्याग्रह हो, मानवाधिकारों के लिए रोलट का विद्रोह, असहयोग आंदोलन के अग्रिम पंक्ति के खड़े नेता के रूप में साइमन कमीशन विद्रोह की प्रथम आवाज, मौलिक अधिकारों की वकालत करने वाले मद्य निषेध, अस्पृश्यता और सांप्रदायिकता के विरोध में खड़े सक्रिय जननायक, एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाले समर्पित राष्ट्रनायक पटेल ने सिद्ध कर दिया कि मायने नहीं रखता कि राष्ट्र ने आपको क्या दिया है, महत्वपूर्ण यह है कि आपने राष्ट्र के लिए क्या किया है। वो कहते हैं सत्ताधीशों की सत्ता तो मृत्यु के साथ खत्म हो जाती है, किंतु देशभक्तों की सत्ता मृत्यु के बाद भी कायम रहती है। देश सेवा में जो मिठास है वह किसी अन्य में नहीं। इसलिए आज भारत के प्रत्येक नगरवासी का, नागरिक का दायित्व है कि राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने में हर संभव अपना योगदान दे। हर भारतवासी जो इस देश का नागरिक है, तन से, मन से, धन से, वाणी से, विचार से, कर्म से, व्यवहार से, कला से, विज्ञान से, धर्म से, अध्यात्म से, हर स्तर पर हर संभव प्रयास करे ताकि देश एक विकसित राष्ट्र बने। आग लगने पर वृथा करना प्रतीक्षा वृष्टि की, ये धरा अधिकारिणी संपूर्ण करुणा दृष्टि की, हो उच्चता आचार में, विश्वसता व्यवहार में, तेजस्विता हो त्याग में, उन्मुक्तता अनुराग में, सर्वधर्म संभाव एकता की बात हो, धर्म मेरा राष्ट्र हो और भारती मेरी जात हो। जय हिंद, जय माँ भारती। धन्यवाद।
धन्यवाद भानुजा मिश्रा। इसी के साथ कार्यक्रम को विराम।